देखिए ये देश था कौन सा? तिब्बत। आप लोग बताइए फटाफट, ये देश का नाम क्या था? तिब्बत। तिब्बत पे चाइना ने कब कब्जा कर लिया? 1959 में। जब तिब्बत पे कब्जा किया चाइना ने तो यहाँ के लोगों को बड़ी मार मारा, बड़ी मार मारा 1959 में। और यहाँ पर लोग आज भी कभी नहीं कहते हैं तिब्बत को स्वतंत्र करो, क्योंकि मारा इतना मार, और उसके बाद से किसी परिवार में चार आदमी है ना, तो एक आदमी को इधर भेजा, एक आदमी को इधर भेजा, एक आदमी को हेनान में भेज, मंचूरिया में भेज दिया, एक आदमी को यहाँ भेजा। आज तक बेचारे लोग अपने परिवार वाले को खोज रहे हैं, क्या आंदोलन करेंगे वो लोग। और यहाँ पर ये चोट्टा कश्मीर वाला यहीं का यहीं रह गया है। भारत सरकार को भी पकड़ के एगो को गुजरात भेज दो, एगो को कन्याकुमारी भेज दो, एगो को बिहार में लेके आओ, लिट्टी चोखा खाना सिखाएंगे लोग। और जो ढेर पत्थर फेंक रहा है आतंकवादी टाइप का, उसको अंडमान निकोबार भेज दो, देखो कश्मीर पूरी तरह शांत हो जाएगा। समझ में आ नहीं, समझ में आ गया सर जी। अरे यार समझने की कोशिश करो तो समझ में भी करेगा। तो ये भूटान, ये तिब्बत पे चाइना ने क्या कर लिया था? कब्जा कर लिया। अब तिब्बत की दुर्दशा देखकर यहाँ एक दे, ये भूटान को लगा कि भाई हमारे के साथ भी ऐसा न हो मार मारे सब। तो इसने भारत से कहा कि आप हमारी सुरक्षा की जिम्मेदारी लीजिएगा तो हम आपको सुरक्षा की जिम्मेदारी दे देंगे, हमारा विदेश नीति आप ही संभालिएगा, संचार व्यवस्था आप ही संभालिएगा, सेना आप ही संभालिएगा। तो भारत ने कहा ठीक है दे दो हमको। तो बताइए भूटान की सुरक्षा कौन करता है? भारत। हम इसलिए करते हैं ताकि हमको चाइना से बढ़त मिल सके, हम यहाँ से इजी चाइना पे हमला कर सकते हैं, यहाँ इजी तौर पे हमला कर सकते हैं चाइना से, और उधर से चाइना हमला करेगा तो भूटान पे गिरेगा। <laughs> समझ में आ गया कि नहीं क्या? तो भूटान को युद्ध के समय खतरा है, अदरवाइज में तो भारत उसकी रक्षा करता ही है। चाइनवा जो था इतना बड़का चोट्टा है, इसको यहां पर समझ जाइए, ये भूटान को कब्जा करने के लिए सोच रहा था। 2017 में ये डोकालाम में घुस गया। कहां घुस गया? डोकालाम, डोकाला, डोकालाम में घुस गया। अब भूटान का जगह है डोकालाम। डोकालाम भारत का है कि भूटान का है? फटाफट बताइए। लैपटॉप पर क्लास नहीं चलता है, चलेगा? मैं भी ऑनलाइन लिया था। डोकालाम भूटान में है। अब वो चोट्टा कह रहा है कि डोकालाम हमारा है। अब भारत ने कहा डोकालाम देना सही नहीं है, क्योंकि डोकालाम बहुत ऊंचाई पे है और अगर आपका कब्जा ऊंचाई पे हो जाता है तो नीचे के जगहों पर आपका वैसे ही अधिकार हो जाता है। तो चाइना कह रहा है कि हम डोकालाम हमारा है, क्योंकि उस चोट्टा को लग रहा था कि हाइट है, यहां से हम भारत पर इजीली नजर रख सकते हैं। तो भारत यहां पर 2017 में थे मोदी जी, अब मोदी जी ने कहा कि चोट्टा कहीं का तुम पीछे हटता है कि नहीं, कर नहीं हटेंगे। मोदी जी ने पूरा नेवी लगा दिया यहाँ पे, लगा पूरा का पूरा नेवल ब्लॉकेज लगा दिया। यह यहाँ पे डोकालाम तुम्हारा है तो हिंद महासागर हमारा है, आओ चोट्टा कहीं का चढ़ो यहाँ से। अब पूरी एयरफोर्स रेडी रखे थे यहाँ पे, आओ देख लेते हैं, फरियाद देंगे। भूटान भी एकदम खुश हो गया, वाह हमारे लिए इतना लड़ाई, वाह हमारे लिए, वाह रे भाई वाह। भूटान भी खुश हो गया। और चाइना को लगा के मोदी जी क्या करेंगे, थोड़ा सा टटोल रहा था मोदी जी को कैसा है, अजब हाल है, मोदी जी को टटोलेगा तू, अजब हाल है। बताइए, मोदी से पंगा, मोदी से कांग्रेस वाला लिया था सब मोदी जी से पंगा, <laughs> बहुत दिक्कत हो जाएगा, मोदी जी से पंगा लेगा, लो पंगा लो, घेर दिया पूरा नौसेना लगा के। वहां उसका कोनो जहाज जा रहा था, मछली मारने वाला भी जहाज जा रहा था, तो चेक करे इधर से कहां रे मछली मारना है, बहुत डिस्टर्ब कर दिया यहाँ पे। इंडियन नेवी इतना टॉर्चर कर दी कि बेचारा सब कहा सब कि हट जाओ तो डोकला से, तो डोकालाम से हट गया सब, तो डोकालाम से पीछे चला गया सब। तो बताइए आज भी भूटान की सुरक्षा कौन करता है? Indian army. भूटान की राजधानी, भूटान की राजधानी थिम्पू, भूटान की राजधानी थिम्पू। और भूटान में पहाड़ से जो नदियां निकलती है बड़ी तेजी से निकलती है। तो भूटान में जो नदियां निकलती हैं ये बहुत चौड़ी नहीं है लेकिन पतली है। अब पहाड़ों के बीच से निकलती तो स्पीड बड़ी तगड़ा होता है। अब पहाड़ से निकलने वाली नदी का सोचते हैं कितना स्पीड होगा। तो भारत सरकार ने भूटान से कहा कि देख भाई, हमको तुम इन नदियों पे बांध बनाने दो, इससे हम बिजली बनाएंगे। तो यहाँ भारत ने क्या बना दिया? बिजली घर बना लिया। भारत ने क्या बनाया? बिजली घर। और भूटान को वह बिजली फ्री में दिया जाता है। बचे हुए बिजली को भारत खरीदता है। भारत क्या करता है? खरीदता है। समझ में आ गई नहीं? बची हुई बिजली को भारत क्या करेगा? खरीदता है। सोचिए भारत कितना महान है। हम लोग चाहेंगे तो खुद से खुद बिजली बनाए हैं, चाइना रहता तो लूट लेता, हम लोग खरीदते हैं। तो यहाँ पे बिजली घर है।